हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मेरे चैनल के N K smart study hub में आपका स्वागत है। और आज बहुत खुशी की बात है कि एम पी एन एच एम जो सी एच ओ का था, उनने फर्स्ट फर्स्ट जो thirty percent waiting list for July to December December के लिए डाल दी है। और उसी प्रकार उनने आपको ये एक और खुशखबरी है कि उनने सेकंड राउंड के सिलेक्टेड कैंडिडेट के लिए उनने एडमिशन की डेट भी दे दी है। तो दोस्तों, जिनका हो गया है उनको बहुत बहुत बधाई। और आज बहुत खुशी की बात है, वो सबसे और वो सबसे लास्ट खुशी की बात ये है, मैं वो आपको लास्ट में बताऊंगा कि क्या खुशी की बात है। दोस्तों, वो मेरे लिए, वैसे मेरे लिए और मेरे परिवार के लिए या फिर आपके लिए और आपके लिए भी बहुत अच्छी बात है। तो दोस्तों, मैं आपको वो लास्ट में बताऊंगा कि क्या बात है वो। तो मैं आपको नोटिफिकेशन पे ले जा रहा हूँ और नोटिफिकेशन पे ले जाने से पहले आपसे फिर से एक बार रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। ठीक है दोस्तों, हम नोटिफिकेशन पे जा रहे हैं। तो दोस्तों, ये कैटेगरी वाइज अलग अलग उन्हें कैटेगरी वाइज दे रखा है कि category wise thirty percent waiting list for admit admission in C C H July December batch के लिए है। तो दोस्तों, यहाँ पे आपका रोल नंबर दे रखा है और यहाँ पे आपका नाम दे रखा है और यहाँ पे आपकी रैंक दे रखी है, यहाँ के आपके पिता का नाम और यहाँ पे आपकी जो कैटेगरी है दोस्तों वो दे रखी है। तो जिनका भी हुआ है उनको बहुत बहुत बधाई। और यहाँ पे आप अपना नाम जरूर देखें और नाम में देखने के बाद इसमें देखिए कि जनरल कैटेगरी में उनने कितने कैंडिडेट लिए हैं। तो आगे देख सकते हैं हम जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट की बात करें तो हम बताऊंगा मैं आपको जनरल कैटेगरी के। दोस्तों देख सकते हैं कि उनने जनरल कैटेगरी में 146 कैंडिडेट लिए हैं और ये जो 146 कैंडिडेट हैं। उसके बाद आगे हम देखते हैं कि 146 में लास्ट में है राम प्रताप सॉरी रानू मीना जी हैं और इनका हुआ है। रानू मीना जी, आपको बहुत बहुत बधाई हो। और भी बहुत सारे कैंडिडेट हैं, मैं सबका नाम नहीं ले पाऊँगा, पर जो सबसे पहले मैं जिनका बताऊंगा कि जो फर्स्ट है उनको बताऊंगा। ये फर्स्ट है भागीरथ नेहरा जी हैं और इनको भागीरथ नेहरा जी आपको बहुत बहुत बधाई, आपका हुआ है सी एच ओ में, आप नेक्स्ट सी एच ओ हो और ट्रेनिंग के बाद आप अच्छे से अपनी पोस्ट पे ज्वाइन करें। तो ये जनरल कैटेगरी के हैं। उसके बाद आगे और देखते हैं हम ओबीसी कैटेगरी में देखते हैं। ओबीसी कैटेगरी में हम स्टार्ट करते हैं। ओबी कैटेगरी ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो ये अनीता बूढ़े बुआड़े जी हैं और इनको अनिता बुआड़े जी आपको बहुत बहुत बधाई, आपका सीएचओ में हो गया है और आज आपके परिवार के लिए बहुत खुशी की बात होगी, आपके लिए खुशी की बात होगी और मेरे लिए भी खुशी की बात है क्योंकि आपने अगर मेरा यूट्यूब वीडियो देखा है तो कुछ ना कुछ तो आपको जानकारी मिली होगी। उसी प्रकार आगे और देख सकते हैं कि ओबीसी कैटेगरी में कितने कैंडिडेट लिए हैं उनने। आ, दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि ओबीसी कैटेगरी में भी उन्हें 143 कैंडिडेट इन्हें लिए हैं और लास्ट में जो कविता धाकड़ जी हैं उसके प्रकार आगे देख सकते हैं एससी कैटेगरी में प्रताप सिंह तंवर जी हैं और इन्हें वेटिंग में लिए हैं नब्बे लोग और एसटी के हैं टोटल पाँच लोग। अब दोस्तों यहाँ पर ये वेटिंग में नाम आया है और वेटिंग में नाम आने के बाद अभी उनने थर्टी परसेंट में एडमिशन के लिए कितने लोगों को बुलाया है वो मैं बताऊंगा अब आपको। तो देखते हैं दोस्तों, आगे हम जाते हैं। दोस्तों यहाँ देख सकते हैं कि ये जो लिस्ट आई है ये आज छब्बीस छब्बीस आठ दो हज़ार बीस को ही आई है और इसमें क्या दे रखा है मैं वो बताऊंगा आपको। इसमें देख सकते हैं हेल्थ एंड वेलनेस कार्यक्रम अंतर्गत certificate course in community health के सिक्स माह के प्रशिक्षण हेतु निर्धारित शैक्षणिक अर्हताकारी आवेदकों की दिनांक दस बारह दो हज़ार उन्नीस को आयोजित ऑनलाइन परीक्षा के आधार पर दिनांक पाँच छः एवं सात अगस्त को चयनित अभ्यर्थियों के द्वारा इग्नू के अंतर्गत संचालित प्रोग्राम सेंटर में प्रवेश लिया गया है। उसके बाद आगे उन्हें दे रखा है कि उक्त प्रवेश के पश्चात रिक्त 714 सीटों पर नियमानुसार निर्धारित मेरिट एवं प्राप्तांकों के आधार पर आवंटन करते हुए 345 कैंडिडेट को अभी लिया है टोटल उनने। टोटल दोस्तों कितना लिया है उनने अभी अगर लिया है तो उनने टोटल केवल 345 कैंडिडेट के लिए है। सभी चयनित अभ्यर्थी संलग्न सूची में उल्लेखित केंद्र पर आ, सभी जिनका कैंडिडेट जिनका हुआ है उनको सत्ताईस और अट्ठाईस अगस्त 2020 को प्रातः दस बजे से पाँच बजे तक अपनी प्रवेश प्रक्रिया पूर्ण करना होगा। दोस्तों यहाँ पे आपको समय बहुत कम दिया गया है, सत्ताईस और अट्ठाईस अगस्त, मतलब आपको कल और परसों दो दिन में आपको यहाँ पे एडमिशन लेना पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद आगे देख सकते हैं कि प्रवेश हेतु सर्वप्रथम जून 2019 सत्र की तीन गर्भवती महिलाओं को लिया गया है। बिंदु क्रमांक इसको तो छोड़ देते हैं, ये आप पीडीएफ से पढ़ लेना। अब प्रवेश की प्रक्रिया के दौरान आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों वो बता रहा हूँ मैं आगे। प्रवेश हेतु नियम पुस्तिका एवं संलग्न पत्र अनुसार सभी दस्तावेजों की मूल प्रति एवं सत्यापित छाया प्रति साथ में लेकर उपस्थित हो। प्रवेश के समय पंद्रह हजार का डिमांड ड्राफ्ट संलग्न क के अनुसार इग्नू के नाम से बना कर लाना अनिवार्य है। यह राशि प्रशिक्षण पूर्व पूर्ण करने के पश्चात अभ्यर्थी को वापस कर दी जाएगी। उसके बाद प्रवेश पश्चात आवंटित प्रोग्राम, आवंटित प्रोग्राम स्टडी सेंटर में 31 अगस्त 2020 को प्रातः 9 बजे रिपोर्ट करेंगे। दोस्तों, अगर आपका हो जाता है तो आपको 31 अगस्त को वहाँ पे एडमिशन लेके आपको स्टडी सेंटर पर रिपोर्ट करना होगा। दिनांक 28 अगस्त 2020 को सायं 5 बजे पश्चात प्रवेश नहीं दिया जाएगा। प्रवेश हेतु संलग्न सूची में आवंटित प्रोग्राम स्टडी सेंटर में कोई परिवर्तन या स्थानांतरण नहीं किया जाएगा। उसके बाद ये उन्हें बी एच एम एस वालों के, बी एम एस वालों के लिए है और ये गर्भवती महिलाओं के लिए, इससे आप पढ़ लें। और उसके बाद आगे देखते हैं कि आपको डॉक्यूमेंट में क्या-क्या लेके जाना पड़ेगा। दोस्तों, डॉक्यूमेंट में आपके पास अगर बीएससी है, पोस्ट बीएससी है, जीएनएम है या बीएमएस है तो उसकी उत्तीर्ण अंक सूची ले जाना पड़ेगी। उसके बाद आपको टेंथ की उत्तीर्ण मार्कशीट, मार्क्स, मार्कशीट ले जाना पड़ेगी। उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन नर्सेज काउंसलिंग या मध्य प्रदेश यूनानी चिकित्सा प्रणाली, प्राकृतिक चिकित्सा प्रणाली का वैध पंजीयन प्रमाण पत्र चाहिए। नवीन पासपोर्ट साइज का सत्यापित फोटो चाहिए। जिसके बाद पाँच सौ रुपये के स्टाम्प पेपर पर राशि दो लाख का बंद पत्र जिसमें प्रवेश पश्चात छः माह का प्रशिक्षण पूर्ण करने एवं हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर पद स्थापना उपरांत निरंतर न्यूनतम तीन वर्ष कार्य संपादन की सहमति का उल्लेख हो। उसके बाद आपका कैटेगरी प्रमाण पत्र होना चाहिए, आपका मूल निवासी प्रमाण पत्र होना चाहिए, आपका मेडिकल फिटनेस प्रमाण पत्र न्यूनतम कम से कम एमबीबीएस जो डॉक्टर रहते हैं उनसे बना हुआ होना चाहिए। उसके बाद संविदा आधार पर अगर आप स्टाफ नर्स के रूप में कोई काम कर रहा है तो उनको आपका जो पुराना बंद पत्र हो वो चाहिए। अगर आपके पास अनुभव प्रमाण पत्र हो तो वो लगेगा। इसके बाद certificate course in community health चयन परीक्षा की अंक सूची, प्रवेश पत्र मूलतः एवं सत्यापित छायापत्री आप छायाप्रति आपको लेके जाना पड़ेगी। अब यहाँ पे और उन्हें कुछ नोट दे रखा है कि किसी भी प्रमाण पत्र की कमी होने की स्थिति में उम्मीदवार अपात्र माने जाएंगे, प्रवेश नहीं दिया जाएगा। इस संबंध में कोई अभ्यावेदन मान्य नहीं होगा। तो दोस्तों, आप अपने सभी डॉक्यूमेंट सभी लेके जाए और ये स्टडी सेंटर हैं और ये कौन से नाम का आपको भोपाल के नाम बनवाना पड़ेगा। तो दोस्तों, आपको बहुत बहुत बधाई जिनका हुआ है उनको। और आगे ये बंद पत्र है, इसमें आपका बॉन्ड है। उसके बाद आगे देखते हैं किनका किनका नाम है। ये एप्लीकेशन है, इसको डाउनलोड करें और इसको फिल करना है आपको। फिर आगे देखते हैं, यहाँ से लेते हैं, ये पुरानी उन्नीस के हैं और उसके बाद उन्हें यहाँ से लिया है। तो ये राम सुख शुक्ला जी है और इनको बहुत बधाई, इनको सियोनी मिला हुआ है। उससे वैसे ही यहाँ पे आ, आपकी रोल नंबर दे रखा है, आपकी यहाँ पे रैंक दे रखी है, यहाँ पे आपका नाम, स्टडी सेंटर और आपकी कैटेगरी दे रखी है। तो आप इसमें अपना नाम ज़रूर देखें और नाम देखने के बाद आपको कहाँ पे सेंटर मिला हुआ है, आप इसमें एडमिशन लेने की जल्दी से जल्दी जो भी कोशिश करना है आपको सारी कोशिश करना है। अब मैं आपको बताऊंगा कि आ, बहुत कम कैंडिडेट लिए हैं दोस्तों इनने और जिनका भी हुआ है बहुत बहुत बधाई। अब ये लास्ट में है, मैंने आपको बताया था कि मैं लास्ट में एक खुशखबरी है वैसे, और वो खुशखबरी है ये आप देख सकते हैं टू नाइन्टी टू पर है C H O two double zero three nine seven three nine one seven one two seven one two Sharmila ji है और इनको डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल भिंड मिला है और इनको बहुत बहुत बधाई। और दोस्तों ये खुशखबरी बात, खुश खुशी की बात ये है कि ये मेरी मिसेस हैं और ये मेरी मिसेस है और इनका नाम शर्मिला है। तो मेरे परिवार के लिए बहुत बड़ी खुशी की बात है कि उनका हुआ है। तो दोस्तों आप जिनका भी हुआ है और उनको बहुत बहुत बधाई। Thank you very much, आपने मेरा वीडियो देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आगे ही ऐसे अपडेट आपको मिलती रहेगी मेरे चैनल पर, आपको ऐसी अपडेट मेरे चैनल पर मिलती रहेगी। जो भी जानकारी होगी मैं आपके साथ शेयर ज़रूर करूंगा और मैं इनको खुद को इनको एडमिशन करवाने लेके जाऊंगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, शुभ रात्रि। Thank you very much.